स्वागत है दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल invest adda में। दोस्तों अगर आप अपने किसी गोल को पूरा करने के लिए एक करोड़ रुपए का फंड बनाना चाहते हैं तो आप मात्र एक लाख सोलह हज़ार चार सौ तिरासी रुपये जमा करके एक बार अपने लिए एक करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों गोल सबके होते हैं और लोग उन्हें पूरा भी करना चाहते हैं, लेकिन अगर आप सही प्लानिंग करते हैं और समय रहते तो आपके पास एक वक्त होता है जहां पर आप अपने लिए अपने गोल को पूरा कर सकते हैं। अगर आप अभी से सिर्फ एक करोड़ रुपए का फंड बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा नहीं एक लाख सोलह हज़ार चार सौ तिरासी रुपये एक बार जमा करके भी एक करोड़ रुपए का फंड आसानी से तैयार कर सकते हैं। अब बात आती है कि हम अपने पैसे को कहाँ पर निवेश करें जिससे हम अपने गोल को आराम से पूरा कर पाएँ। तो दोस्तों ऐसा ऑप्शन आपको मिलता है Mutual Funds स्कीमों का, क्योंकि यहाँ पर आपके जो पैसे पर रिटर्न मिलता है वो कंपाउंड इंटरेस्ट रेट के हिसाब से मिलता है और आप थोड़े पैसे जमा करके भी अपने गोल को आराम से पूरा कर सकते हैं। चाहे से आपको कोई घर खरीदना है, बच्चों की शादी या फिर आपके कोई और रिटायरमेंट प्लानिंग है, उसके लिए भी अगर आप अभी से एक निवेश प्लान करना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से एक अमाउंट चूज़ करके निवेश करके अपनी मर्ज़ी से एक फंड बना सकते हैं। यहाँ पर हम एग्जाम्पल के तौर पर समझ रहे हैं कि एक करोड़ रुपए का फंड अगर आप बनाना चाहते हैं तो वो कैसे बन सकता है और उसके लिए आपको कैसे ये पैसे निवेश करने हैं। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में इस प्लान का पूरा रिव्यू करेंगे और चेक करेंगे कि कैसे आप यहाँ पर एक करोड़ रुपए का फंड अपने लिए आसानी से तैयार कर सकते हैं और इसके लिए आपको कितना वक्त लगने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा अंत तक ज़रूर देखिए ताकि आप समझ सकें कि कैसे आप एक करोड़ रुपए का फंड अपने लिए तैयार कर सकते हैं। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों जो फंड हम लेकर आए हैं अगर हम उसके रिटर्न की बात करें तो यहाँ पर इसका एनुअली रिटर्न है 17.33% का, जबकि पिछले पाँच साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है 12.85%। पिछले तीन साल से बात करें तो लगातार इस फंड का रिटर्न है 23.50%, जबकि एक साल की बात करें तो फंड ने रिटर्न दिया है 1.40%। दोस्तों छः महीने में भी फंड का जो रिटर्न है वो है 4.70%। और दोस्तों यह है एक Mutual Funds स्कीम, नाम है IDFC tax advantage ELS direct plan growth. यहाँ पर दोस्तों ये elss कैटेगरी का फंड है और इसका लॉकिंग पीरियड तीन साल का है, यानी कि यहाँ पर आप जो पैसा निवेश करते हैं उसे तीन साल के बाद निकाल सकते हैं और यहाँ पर आपका जो पैसे पर रिटर्न है वो काफ़ी अच्छा मिल सकता है इस टाइम पीरियड के अंदर। और यहाँ पर जो भी पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर बेहतरीन क्वालिटी के स्टॉकों में निवेश किया गया है। दोस्तों अगर हम निवेश की बात करें तो यहाँ पर भी दोस्तों इन फंडों के अंदर Mutual Funds में सिर्फ एक बार lumpsum पैसे निवेश करके अपने गोल को पूरा कर सकते हैं। आपका जितना भी गोल है और उसी के रिटर्न के हिसाब से एक अमाउंट lumpsum निवेश करके आप अच्छा फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें इस फंड के एनएवी यानी कि नेट एसेट वैल्यू की, तो यह है one hundred twelve rupees twenty six पैसे का।
यानी कि आप जो भी lumpsum पैसे निवेश करेंगे और उस वक्त जो भी एनएवी का प्राइस होगा उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाएगी। फंड की रेटिंग की बात करें तो फोर है और फंड साइज़ की बात करें तो चार हज़ार करोड़ रुपए लगभग लोगों ने इस म्यूचुअल फंड स्कीम के अंदर निवेश किए हुए हैं। lumpsum पाँच हज़ार रुपये और मिनिमम हर महीने अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये एस आई पी से भी निवेश स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं lumpsum, यानी आप किसी गोल को कैसे पूरा कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें होल्डिंग एनालिसिस की तो इक्विटी के अंदर 93% पैसा टोटल फंड साइज़ का और कैश के अंदर 6.8% पैसा यूज़ किया गया है, जो भी यहाँ पर फंड साइज है उसका। अगर हम दोस्तों इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करें कि कहाँ पर आपका पैसा निवेश किया गया है तो सबसे ज़्यादा फाइनेंशियल सेक्टर के जो स्टॉक्स हैं उनके अंदर पैसा निवेश किया गया है करीब फंड साइज का 29.5%। इसके अलावा अदर सेक्टर के शेयर में 17.1%, ऑटोमोबाइल्स के अंदर 11.1%, टेक्नोलॉजी में 10.1%, कंस्ट्रक्शन में 8.6%, हेल्थ केयर सेक्टर के अंदर 6.8%, कंज्यूमर स्टेपल के अंदर 5.8%, एनर्जी सेक्टर के अंदर 5.5% और सर्विसेज सेक्टर के अंदर 5.2% पैसा यूज़ किया गया है टोटल फंड साइज का। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर होल्डिंग की तो टोटल स्टॉक है वो है 48, जहां पर आपका पैसा निवेश किया गया है। और टॉप होल्डिंग में ICICI bank, State Bank of India, Infosys, HDFC bank, Reliance industry, Axis bank, Bharti Airtel, Tata Motors, दोस्तों इस तरह के टोटल स्टॉक्स हैं जहां पर आपका पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों अगर हम बात करें यहां पर एक्सपेंस रेशियो यानी इस Mutual Funds के खर्चे की, तो यह 0.74% का, यानी आप जो भी पैसे निवेश करते हैं एक्सपेंस रेशियो काट कर ही आपको करंट एनएवी के हिसाब से यूनिट अलॉट की जाती हैं। एग्जिट लोड इसका नील है, यानी यहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज आपको देना नहीं होगा। और Mutual Funds के अंदर टैक्स की बात करें तो 15% होता है अगर आप एक साल से पहले पैसा निकालते हैं तब, लेकिन अगर आप एक साल के बाद पैसा निकालते हैं तो यहाँ पर एल टी सी जी टैक्स होता है 10% का, वो आपको देना होता है अगर आप एक लाख रुपए से ज़्यादा का यहाँ पर प्रॉफिट कमाते हैं एक साल के अंदर तब। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर फंड मैनेजमेंट टीम की, तो इस फंड को मैनेज करें डेनिल 2016 से और इनके पास स्टॉक मार्केट का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। दोस्तों IDFC mutual fund house की बात करें तो यहाँ पर रैंक इंडिया में 9 नंबर पर है। AUM asset under management की बात करें तो लोगों ने 1,22,101 करोड़ रुपए IDFC mutual fund house के साथ अलग-अलग स्कीमों के अंदर निवेश किए हुए हैं और फंड हाउस भी काफ़ी पुराना है, 24 साल पहले स्टार्ट हुआ था 1999 को। दोस्तों अगर आप अपने किसी गोल को पूरा करना चाहते हैं और उसके लिए आपको ज़रूरत है 1 करोड़ रुपए की, तो यहाँ पर आप एक बार lumpsum पैसे निवेश करते हैं 1,16,483 रुपये। इस फंड से रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं आने वाले टाइम में 16%। अगर आप दोस्तों यहाँ पर इस पैसे को निवेश करते हैं 5 साल के लिए तो इस पर एस्टिमेट रिटर्न आपको मिलेगा 1,28,171 रुपये का, यानी कि आपके 1,16,483 रुपये 5 साल के अंदर बढ़कर हो जाएंगे दो लाख चवालीस हज़ार छः सौ चौवन रुपये। जबकि दोस्तों अगर आप 10 साल तक इस पैसे को इस फंड के अंदर निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न मिलेगा तीन लाख सत्तानवे हज़ार तीन सौ चौहत्तर रुपये का और आपके एक लाख सोलह हज़ार चार सौ तिरासी रुपये दस साल के अंदर बढ़कर हो जाएंगे पाँच लाख तेरह हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये। दोस्तों अगर आप 15 साल तक इस पैसे को इस फंड के अंदर निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न मिलेगा नौ लाख बासठ हज़ार सात सौ तिरानवे रुपये का और आपके एक लाख सोलह हज़ार चार सौ तिरासी रुपये पंद्रह साल के अंदर बढ़कर हो जाएंगे दस लाख उनासी हज़ार दो सौ छिहत्तर रुपये। दोस्तों अगर आप 20 साल तक इस पैसे को इस फंड के अंदर निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेट रिटर्न मिलेगा इक्कीस लाख पचास हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये का और आपके एक लाख सोलह हज़ार चार सौ तिरासी रुपये बीस साल के अंदर हो जाएंगे बाईस लाख छियासठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपये। जबकि दोस्तों अगर आप 25 साल तक इस पैसे को इस फंड के अंदर निवेश करके रखते हैं तो इस टाइम पीरियड में आपको एस्टिमेट रिटर्न मिलेगा छियालीस लाख चवालीस हज़ार छः सौ बहत्तर रुपये का और आपके एक लाख सोलह हज़ार चार सौ तिरासी रुपये पच्चीस साल के अंदर लगभग सैंतालीस लाख इकसठ हज़ार एक सौ पचपन रुपये हो जाएंगे। जबकि दोस्तों अगर आप पाँच साल और यहाँ पर इस पैसे को निवेश करते हैं तो कंपाउंड इंटरेस्ट का फ़ायदा आपको काफ़ी अच्छे से देखने के लिए मिलेगा। अगले पाँच साल के अंदर ही यानी तीस साल में आपको करीब एस्टिमेट रिटर्न मिलेगा अट्ठानवे लाख तिरासी हज़ार पाँच सौ अड़सठ रुपये का और आपके एक लाख सोलह हज़ार चार सौ तिरासी रुपये तीस साल के अंदर लगभग एक करोड़ रुपए हो जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों ये फंड उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा जो अपने किसी टारगेट को पूरा करना चाहते हैं और उन्हें lumpsum एक फंड की ज़रूरत है, तो वो लोग यहाँ पर पैसे को कम या ज़्यादा करके अपने लिए एक lumpsum निवेश करके अपने उस गोल को आराम से पूरा कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।